नमस्ते, आप देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना शो स्पोर्ट्स टॉप। आज हम आपके लिए लाए हैं क्रिकेट के मैदान से लेकर शूटिंग रेंज और बैडमिंटन कोर्ट तक की खबरें। तो चलिए सुर्खियों से शुरू करते हैं और फिर आपको बताएंगे आज की बड़ी खबर, जिसमें हम बात करेंगे आईसीसी टूर्नामेंट्स में अपनी नाकामी पर। पहली सुर्खी, भारत और Australia के बीच खेली जा रही चार मैच की टेस्ट सीरीज के तीसरे मैच से पहले Australia के लिए परेशान करने वाली खबर आई है। टीम के कप्तान और तेज गेंदबाज Pat Cummins एक मार्च से इंदौर में शुरू होने वाले टेस्ट मैच से बाहर हो गए हैं। दिल्ली में खेले गए दूसरे टेस्ट के बाद ही कमिंस परिवार में किसी की बीमारी के चलते Australia वापस लौट गए थे, लेकिन अब क्रिकेट Australia ने इस बात की जानकारी दी है कि वो तीसरे टेस्ट में भी टीम के साथ नहीं जुड़ पाएंगे। अब तीसरे टेस्ट में Australia की कप्तानी उनके पूर्व कप्तान Steve Smith करेंगे। दूसरी सुर्खी, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी PV Sindhu ने अपने साउथ कोरियाई कोच पार्क टे सेंग से अलग होने का फैसला लिया है। सिंधु के कोच ने शुक्रवार को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर यह जानकारी साझा की। पार्क ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा, उसने हाल के सभी मैचों में निराशाजनक प्रदर्शन किया और एक कोच के रूप में मैं इसके लिए खुद को जिम्मेदार मानता हूं। इस वजह से वो बदलाव चाहती हैं और उन्होंने कहा है कि वो एक नया कोच तलाशेंगी। मैं उनके फैसले का सम्मान करता हूं। आपको बता दें, साल 2023 में हैमस्ट्रिंग इंजरी से वापसी करते हुए सिंधु दो अलग-अलग टूर्नामेंट्स में पहले दौर में ही बाहर हुई हैं, जिसके बाद उन्होंने ये फैसला लिया है। तीसरी सुर्खी, कायरो में खेले गए आईएसएसएफ शूटिंग World Cup 2023 में भारत ने एक और मेडल जीत कमाल कर दिया है। अनीश भानवाल ने रैपिड फायर पिस्टल इवेंट में ब्रॉन्ज मेडल जीत भारत के पदकों की संख्या को सात कर दिया। इस World Cup में ये भारत का तीसरा ब्रॉन्ज है। अनीश के ब्रॉन्ज के साथ भारत आईएसएसएफ World Cup की पॉइंट्स टेबल में टॉप पर बना हुआ है। भारत के पास अब चार गोल्ड और तीन ब्रॉन्ज मेडल हो गए हैं, जबकि हंगरी दो गोल्ड और एक सिल्वर के साथ दूसरे स्थान पर है। अनीश से पहले भारत के लिए तिलोत्तमा सेन ने women's 10 metre air rifle और वरुण तोमर ने men's 10 metre air pistol event में ब्रॉन्ज जीता था। 10 metre air pistol mix team match में रिधम सांगवान और वरुण तोमर की जोड़ी और 10 metre air rifle mix team match में नर्मदा नितिन राजू और रुद्रांश बाला साहेब पाटिल की जोड़ी ने देश के लिए गोल्ड मेडल जीता है। इनके अलावा ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने भी men's 50 metre rifle throw position में गोल्ड मेडल जीता है। चौथी सुर्खी, भारतीय कुश्ती महासंघ डब्ल्यूएफआई प्रेसिडेंट ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न के आरोपों की जांच चल रही है और इस जांच के बीच ही भारत को बड़ा झटका लगा है। भारत से एशियन Wrestling चैंपियनशिप की मेजबानी छीन ली गई है। यूनाइटेड वर्ल्ड Wrestling यूडब्ल्यूडब्ल्यू ने बुधवार को एक बैठक में इसका फैसला किया। अब इस बड़े टूर्नामेंट को कजाकिस्तान में शिफ्ट कर दिया गया है। ये टूर्नामेंट पहले 28 मार्च से 2 अप्रैल के बीच दिल्ली में होना था। कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना इससे पहले साल 2019 में वर्ल्ड चैंपियनशिप का सफल आयोजन कर चुकी है। ये हुई आज की सुर्खियां। अब नंबर दिन की बड़ी खबर का। बड़ी खबर जिसमें हम आपको किसी टॉपिक के बारे में विस्तार से बताते हैं और आज का हमारा टॉपिक है आईसीसी टूर्नामेंट्स में अपनी नाकामी।
23 फरवरी 2023 की तारीख अब 10 जुलाई 2019 के साथ याद की जाएगी। 10 जुलाई 2019 को क्रिकेट विश्व कप MS Dhoni की रन आउट होती हुई तस्वीर आई थी और अब 23 फरवरी को Harmanpreet Kaur के रन आउट की ऐसी ही तस्वीर ने जख्म को हरा कर दिया है। गुरुवार 23 फरवरी को भारतीय विमेंस टीम साउथ अफ्रीका में खेले जा रहे टी ट्वेंटी विश्व कप में हारकर बाहर हो गई। क्रूशियल मोमेंट्स पर रन आउट हो या किसी ICC Tournament नॉकआउट में टीम India की हार, रोज की घिसी पिटी हेडलाइन हो गई है। केपटाउन के मैदान पर भारतीय टीम के सामने Australia थी। उन्होंने पहली बैटिंग करते हुए स्कोरबोर्ड पर एक सौ बहत्तर रन लगाए। जवाब में भारतीय टीम एक सौ सड़सठ रन बनाकर मुकाबला हार गई। इस हार के साथ एक बार फिर विमेंस टीम का ICC Trophy जीतने का सपना टूट गया। विमेंस टीम क्यों, भारतीय टीम का कहिए, क्योंकि 2013 में बर्मिंघम के मैदान पर MS Dhoni ने व्हाइट ब्लेजर पहनकर ICC Trophy के साथ जो फोटो खिंचवाई थी, उसके बाद से भारत ICC Trophy के साथ एक भी तस्वीर क्लिक नहीं करा पाया। पुरुषों वाली टीम की बात करें तो टीम ने 2014, 2016, 2021 और 2022 टी ट्वेंटी विश्व कप गवाया। वहीं 2015 और 2019 वनडे विश्व कप भी टीम नहीं जीत पाई। इसके अलावा साल 2017 Champions Trophy और 2021 वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप भी टीम के हाथों से फिसल गई। लेकिन आज हम अपना फोकस महिला टीम से पुरुष टीम पर शिफ्ट नहीं करेंगे। आज हम आपको बताएंगे कैसे हमारी विमेंस टीम ने लगातार ICC Tournament के मौके गंवाए हैं। 2013 में टीम India की आखिरी ICC Trophy के बाद भारतीय विमेंस टीम ने 5 टी ट्वेंटी विश्व कप और 2 वनडे विश्व कप खेले हैं और एक बार टीम कॉमनवेल्थ गेम्स में भी उतरी है। पहले बार टी ट्वेंटी विश्व कप की टीम India 2014, 2016, 2018, 2020 और 2023 में टी ट्वेंटी विश्व कप खेलने पहुंची, लेकिन हर बार टीम के हाथ निराशा लगी। आइए बताते हैं हमने कब कब और कैसे गवाया ये tournament. 2014 women's T twenty world cup Bangladesh. Bangladesh में 2014 में खेले गए टी ट्वेंटी World Cup में टीम India मिताली राज की कप्तानी में खेलने पहुंची। टीम इस टूर्नामेंट के सेमीफाइनल तक भी नहीं पहुंच पाई। टीम ग्रुप के 4 में से 2 ही मैच जीत सकी। 2016 women's T twenty world cup Bharat. 2016 में T twenty world cup भारत में खेला गया। एक बार फिर टीम मिताली की कप्तानी में खेलने उतरी, लेकिन इस बार तो हश्र और भी बुरा हुआ। 4 में से 3 ग्रुप मैच गवा दिए और एक बार फिर टीम ग्रुप स्टेज से ही बाहर हो गई। 2018 T twenty world cup West Indies. 2018 T twenty world cup West Indies में आयोजित हुआ। हम पहली बार Harmanpreet Kaur की कप्तानी में टी ट्वेंटी विश्व कप खेलने गए। टीम सेमीफाइनल तक पहुंची, लेकिन वहां उसे इंग्लैंड ने हरा दिया। सेमीफाइनल में हमारे लोअर ऑर्डर ने घुटने टेक दिए और पूरी टीम 112 रन ही बना सकी। इंग्लैंड ने इस लक्ष्य को 8 विकेट बाकी रहते चेस कर लिया। 2020 T twenty world cup Australia. 2020 में टी ट्वेंटी विश्व कप Australia में आयोजित हुआ। टूर्नामेंट में भारतीय टीम पहली बार फाइनल में पहुंची। Harmanpreet की कप्तानी में भारतीय टीम ने इस फाइनल में घुटने टेक दिए। Australia ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ पिचासी रन बनाए। इस लक्ष्य का पीछा करते हुए भारतीय टीम महज 99 रन पर ऑल आउट हो गई।
2023 T twenty world cup South Africa. 2023 T twenty विश्व कप में भारतीय टीम ने पिछले कई टूर्नामेंट से बेहतर प्रदर्शन किया। भारतीय टीम ग्रुप स्टेज के चार में से तीन मुकाबले जीतकर सेमीफाइनल में पहुँची। ग्रुप स्टेज में उन्हें सिर्फ़ इंग्लैंड ने हराया, लेकिन सेमीफाइनल में एक बार फिर Australia से सामना हुआ। Australia ने बोर्ड पर एक सौ बहत्तर रन लगाए और भारत को एक सौ सड़सठ रन पर रोक दिया। ये तो हुई टी ट्वेंटी विश्व कप की बात। अब बात वनडे विश्व कप की और कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 की। 2017 विमेंस वर्ल्ड कप विश्व कप इंग्लैंड वेल्स में आयोजित हुआ। 2017 का क्रिकेट विश्व कप इंग्लैंड वेल्स में खेला गया। इस टूर्नामेंट में भारतीय टीम मिताली राज की कप्तानी में खेलने पहुँची। टीम ने टूर्नामेंट का बेहतरीन आगाज़ किया। इंग्लैंड को उनके घर में पहले ही मुकाबले में बुरी तरह से हरा दिया। ग्रुप स्टेज में टॉप फोर टीम्स में रहते हुए सेमीफाइनल में पहुँचे। सेमीफाइनल में जाकर Harmanpreet Kaur ने ऐतिहासिक 171 रन की पारी खेली और Australia को 36 रन से हरा दिया। लेकिन इस बार टीम फाइनल में जाकर चूक गई। फाइनल में भारत जीती हुई बाजी नौ रन से हार गया। 2022 Womens Cricket World Cup New Zealand, इसका आयोजन न्यूजीलैंड में हुआ। सिंगल लीग फॉर्मेट में सभी आठ टीम्स को एक ग्रुप में रखकर ये टूर्नामेंट खिलाया गया। एक बार फिर टीम मिताली राज की कप्तानी में ये टूर्नामेंट खेलने पहुँची, लेकिन इस बार हाल बहुत बुरा हुआ। ग्रुप के सात मुकाबलों में भारत पाकिस्तान, बांग्लादेश और वेस्ट इंडीज को ही हरा पाया और चार मैच हारकर टूर्नामेंट के ग्रुप स्टेज से ही बाहर हो गया। इस टूर्नामेंट के टॉप पाँच रन बनाने वाले और विकेट लेने वालों में से एक भी भारतीय खिलाड़ी नहीं था। 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स बर्मिंघम। 2022 में पहली बार महिला क्रिकेट को कॉमनवेल्थ गेम्स में शामिल किया गया। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आठ टीम्स इस टूर्नामेंट का हिस्सा बनी। भारतीय टीम अपने ग्रुप में नंबर दो रहते हुए सेमीफाइनल्स में पहुँची। टीम ने सेमीफाइनल में इंग्लैंड को हराया और फिर फाइनल में Australia के खिलाफ उतरी, लेकिन गोल्ड मेडल मैच में Australia ने Harmanpreet की टीम को नौ रन से हरा दिया। 2013 की आखिरी ICC Trophy के बाद भारतीय क्रिकेट टीम ने कुल 15 ICC Tournament और एक कॉमनवेल्थ गेम्स में हिस्सा लिया है। मेंस टीम ने आठ आईसीसी टूर्नामेंट्स खेले हैं, जबकि विमेंस टीम ने सात ICC Tournament और एक कॉमनवेल्थ गेम्स खेला है। लेकिन हमारी दोनों ही टीम्स कभी भी ट्रॉफी या मेडल पर अपना कब्जा नहीं जमा पाई हैं। आज के शो में बस इतना ही। इस शो के लिए स्क्रिप्टिंग की है विपिन ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Lallantop SPORTS. शुक्रिया।